नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः समाधान कार्यक्रम में। मित्रों, हम चर्चा करते आ रहे हैं युवाओं के लिए सर्वांगीण व्यक्तित्व विकास का, कि उनका संपूर्ण विकास कैसे हो। और हमने चर्चा की कि शारीरिक व्यक्तित्व और साथ ही व्यवहारिक व्यक्तित्व बहुत अहम मुद्दे हैं व्यक्तित्व से जुड़े हुए, लेकिन इनसे भी कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है मानसिक व्यक्तित्व, जिसकी कल हम चर्चा कर रहे थे। मानसिक व्यक्तित्व अर्थात व्यक्ति क्या सोचता है, कैसे सोचता है, इसका उसके पूरे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। आइए इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं आदरणीय सूर्य भाई जी के साथ। भ्राता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया।
भ्राता जी, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि संकल्प शक्ति की चर्चा या इसकी क्या महत्ता है, ये शायद आजकल युवा वर्ग में या अन्य लोगों में इसकी जानकारी नहीं है, तो थोड़ा इस बात पर अवश्य प्रकाश डालें कि संकल्प शक्ति कितना महत्वपूर्ण है हमारे व्यक्तित्व के लिए, जीवन के लिए, सफलता के लिए।
देखिए, सबसे बड़ी शक्ति वास्तव में मनुष्य के मन में ही रहती है और रोज का सबका अनुभव है कि जैसा मनुष्य सोचता है उसका संपूर्ण स्वरूप उसके चेहरे पर आ जाता है। और जैसे हम चर्चा कर रहे थे निगेटिव विचारों की, तो वास्तव में बहुत कम लोग समझते हैं कि निगेटिव विचारों से हमारा चरित्र, हमारा व्यक्तित्व, हमारी सफलता, हमारे जीवन की दृढ़ता सब कुछ समाप्त होने लगती है।
हम्म, हम्म।
इसलिए पहली चीज़ जो कल हमने चर्चा की थी कि मनुष्य को निगेटिव न सोचकर पॉजिटिव सोचना चाहिए। देखिए, बहुत सुंदर चीज़ है हमारा चेहरा, यदि वो बहुत खुशनुमा होगा, यदि वो कुछ अच्छी चीज़ें रिफ्लेक्ट कर रहा होगा, चेहरे पर एक ग्लो होगा, एक तेज होगा, तभी तो किसी की ओर दूसरे लोग आकृष्ट होंगे।
हम्म, हम्म।
और अगर चेहरे पर उदासीनता है, दैहिक आकर्षण चाहे कितना भी जबरदस्त क्यों ना हो, मनुष्य लंबा चौड़ा भी हो और बिल्कुल आकर्षक उसका देह हो, लेकिन अगर चेहरे पर तेज नहीं है तो उसके व्यक्तित्व की रौनक समाप्त हो जाएगी। तो हम ये समझ लें कि हमारा हर विचार बड़ा महत्वपूर्ण है, न केवल हमारी सफलताओं के लिए, न केवल हमारे कैरियर को महान बनाने के लिए, न केवल हर फील्ड में हमें निर्विघ्न जीवन जीने के लिए, लेकिन एक आकर्षक व्यक्तित्व के लिए भी मनुष्य के विचारों का बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि हमारे हर विचार में क्रिएटिव एनर्जी है। वास्तव में जैसा हम सोचते हैं वैसा ही हम बन जाते हैं। मैं इसमें और कुछ जोड़ दूं जैसा हम सोचते हैं वैसा ही दूसरे भी हमें देखते हैं।
हम्म।
इसलिए पॉजिटिव विचार करना बहुत आवश्यक है। लेकिन हमारे संकल्पों के कई प्रारूप हैं, उन सभी पर हमें बहुत ध्यान देना होगा।
हम्म, हम्म। मैं उसी पे आने वाला था भ्राता जी। हम लोगों को बचपन में ये सिखाया जाता था, हमारे सर पूछा करते थे कि बताओ ताजमहल पहले कहाँ बना, तो हम कहते थे कि ताजमहल आगरा में बना। वो बोलते थे नहीं, मेरा प्रश्न सुनो कि ताजमहल पहले कहाँ बना। तो हम में से किसी को समझ में नहीं आता था, तो वो बताते थे कि किसी भी चीज़ का निर्माण पहले यहाँ होता है, आपके मन में होता है, पश्चात वो बाहर निकलता है। तो हम भी जो आज कर रहे हैं, चाहे उसमें हमें सफलता मिल रहा है या असफलता, लेकिन जो भी कार्य हम कर रहे हैं उसके लिए कहीं ना कहीं हमारे विचार, हमारी सोच बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये संकल्प जो व्यक्ति कर रहा है भ्राता जी, तो क्या सोच रहा है वही जानना बहुत ज़रूरी है कि वो नेगेटिव सोच रहा है, व्यर्थ सोच रहा है। तो संकल्पों के प्रकार पे जरूर प्रकाश डालें।
हाँ बिल्कुल यही कि एक मनुष्य को अपने विचारों पर बहुत ध्यान देना चाहिए, उसको महत्व देना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
संसार में अधिकतर लोग, मैं कहूँगा 99.9% लोग अपने विचारों के बारे में जरा भी अवेयर नहीं हैं।
हम्म, हम्म।
वो सारा दिन क्या सोचते हैं, उन्हें क्या सोचना चाहिए और क्या नहीं सोचना चाहिए, इसकी अवेयरनेस मनुष्य को बिल्कुल नहीं है। इससे बहुत गड़बड़ हो रही है सबके पास। तो देखिए, कुछ विचार हैं जो आवश्यक विचार हैं।
हम्म, हम्म।
एक मनुष्य कामकाज कर रहा है, वो किसी ऑफिस में काम कार्यरत है, वो कोई अधिकारी है, मैनेजर है, तो उसके लिए जो आवश्यक विचार हैं उसको प्लानिंग करनी होगी, उसको अपने साथियों में काम बांटना होगा, या जो उसको खुद करना है उसके बारे में भी उसे विचार अवश्य करना होगा, पहले ये करूं या ये करूं। ये विचार हैं आवश्यक विचार। हमें कहीं जाना है, हम उसके बारे में अपने मन में एक चित्र बनाते हैं, इतने बजे घर से चलेंगे, ऐसे ऐसे चलेंगे। ये सब हैं आवश्यक विचार।
मतलब अपनी दिनचर्या को चलाने के लिए, अपने कार्य व्यवहार को चलाने के लिए जो विचार हम करते हैं वो उसकी ज़रूरत होती है, वो आवश्यक विचार है।
हाँ, कार्यों को चलाने के लिए। इन आवश्यक विचारों में भी एक चीज और जानने योग्य है।
जी।
कई लोग आवश्यक विचार भी बहुत ज़्यादा करते हैं और कई लोग और कुछ करते हैं कि वही वही विचार बार बार करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
मान लो उन्हें ट्रेन में ही जाना है और उन्होंने निश्चय किया कि मैं नौ बजे घर से निकलूंगा, दस बजे ट्रेन में चढ़ूंगा, तो वो बार बार सोचेंगे नौ बजे निकलूंगा, दस बजे चढ़ूंगा, ठीक बात है ना, या मुझे थोड़ा पहला निकलना चाहिए। तो इसके साथ जुड़ जाते हैं फिर कुछ अनावश्यक विचार जिनकी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन मनुष्य उन पे भी ध्यान देता रहता है और उन्हें आवश्यक भी समझता है और वो अपने को बड़ा समझदार भी मानता है कि इधर उधर का तो सोचना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
दूसरे विचार हैं व्यर्थ।
हम्म।
हमने अपने ग्रुप में एक बार एक बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट कराया, कई साल पहले की बात है, जब हम पावर ऑफ थॉट पर काम कर रहे थे, तो हर एक को काम दिया कि आज दस बार आप रुक कर अपने मन को ऑब्जर्व करना, वॉच करना, हम क्या सोच रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
सभी ने किया वो काम, और जब हमने पूछा तो अधिकतर का क्या उत्तर था कि जब उन्होंने ये जांच की रुक कर कि हम क्या सोच रहे हैं, तो पाया कि हम वो सोच रहे हैं जो हमें सोचना नहीं चाहिए, यानी वो वेस्ट था, वो व्यर्थ था।
हम्म। जी।
दूसरे दिन हमने काम दिया कि 25 बार सोचना, तब भी अधिक बार मनुष्य वही सोच रहा था जो उसे सोचना नहीं चाहिए था।
मतलब ध्यान हम नहीं दे पाते, लेकिन मन ऐसा सोचता रहता है जिसकी कोई आवश्यकता ही नहीं होती है, व्यर्थ में।
सोचता रहता है। हाँ, मन को ऐसी आदत पड़ गई कि वो न जाने क्या क्या सोच रहा है, कुछ देखा उस पर सोचने लगा, उससे लिंक दूसरा जुड़ा, वहाँ चला गया, लिंक तीसरा वहाँ, और लास्ट में वो क्या सोच रहा है उसे पता नहीं, उसका कुछ लेना देना ही नहीं उन चीज़ों से, वो चीज़ें होंगी ही नहीं, उसके बारे में वो सोच रहा है।
जी। हम्म। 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 जी।
तो मनोवैज्ञानिकों ने कह दिया था कि मनुष्य 80% थॉट्स वेस्ट करता है, लेकिन अब ये संख्या बढ़ गई, अब 90% थॉट्स हर मनुष्य वेस्ट करता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
10% केवल वो यूज कर रहा है, यानी अपने ब्रेन की 90% पावर को यूज ही नहीं कर रहा, केवल 10% यूज हो रही है, तो भी संसार में बड़े-बड़े काम हो रहे हैं।
हम्म, हम्म। भ्राता जी, एक सर्वे आया था, मैं आपको बीच में रोक रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
उस सर्वे के अनुसार भी जैसे आपने 80% कहा, तो सर्वे में ये था कि मनुष्य 80% अपने पास्ट में जीता है, 15% अपने फ्यूचर में जीता है और केवल 5% ही प्रेजेंट में रहता है।
हम्म, हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, हाँ,
तो हम समझ सकते हैं कि 80% पास्ट में रहना मतलब वेस्ट ही है कि गड़े मुर्दे वो उखाड़ रहा है और भविष्य में भी क्या होने वाला है उसकी चिंता में अपने आप को जला रहा है।
सब वेस्ट होगा। हाँ,
तो बहुत ज़्यादा कहीं से अपनी मानसिक शक्तियों को, व्यक्तित्व को नष्ट करता रहता है।
बिल्कुल। कुछ और खतरनाक विचार भी मनुष्य करता है, जिसको मेडिकल साइंस ने टॉक्सिक थॉट्स नाम दिया, जहरीले विचार, जो सचमुच मनुष्य को जहरीला बना देते हैं और उसके जो ग्लैंड्स हैं उनसे जो सिक्रेशन होता है वो भी बहुत खराब द्रव्यों का होने लगता है, जिससे बीमारियां पैदा होती हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जहरीले विचार क्या होते हैं? किसी के प्रति क्रोध आ रहा है, उसको मजा चखाऊंगा, उसने मुझे ऐसा कहा था, अच्छा मैं ये करूँगा उसके लिए।
हम्म।
किसी के लिए बदले की भावना जागृत हो रही है अपने मन में, अच्छा जब तक उससे बदला नहीं ले लूँगा मैं, मैं सुख की नींद नहीं सोऊंगा, जब बदला लूँगा तभी मुझे चैन मिलेगी। किसी से ईर्ष्यावश, द्वेषवश, ये टॉक्सिक थॉट्स, ये जहरीले विचार मनुष्य के मन में चलते रहते हैं, जो वास्तव में उसके ब्रेन को जहरीला करते हैं और बौद्धिक शक्ति को नष्ट करने लगते हैं।
हम्म। भ्राता जी, कहीं यही तो कारण नहीं है शारीरिक बीमारियों के भी, जैसे आजकल डॉक्टर्स कहते हैं कि more than 80% diseases are psychosomatic, कि आप अपने मन से ही उसे उत्पन्न कर रहे हैं। तो इस प्रकार के जो विचार आप कह रहे हैं टॉक्सिक थॉट्स, शायद यही कहीं हमारे शारीरिक रोगों के कारण बन रहे।
बिल्कुल, ये तो है ही। देखो, डॉक्टर सहज भाव से बताते हैं, अगर किसी का हाई ब्लड प्रेशर बहुत तेज हो, ज़्यादा होगा, तो डॉक्टर पहले ही कहेंगे गुस्सा बहुत आता है क्या, टेंशन बहुत रहती है क्या, उल्टा सुल्टा ज़्यादा सोचते हो क्या।
हम्म, हम्म। हम्म।
डायबिटीज़ भी होगी तो पहला प्रश्न ये होगा टेंशन लगता है बहुत ज़्यादा रहती है।
तो टॉक्सिक थॉट्स वास्तव में अनेक बीमारियों को जन्म देते हैं। ये मनोविकारों के कारण उत्पन्न होते हैं, चाहे क्रोध के कारण उत्पन्न हो रहे हों, चाहे अहंकार के कारण उत्पन्न हो रहे हैं, ईर्ष्या द्वेष के कारण उत्पन्न, बदले की भावना से ये पैदा हो रहे हैं। तो ये विचार वास्तव में बड़े खतरनाक हैं, इनसे भी मनुष्य को बचना चाहिए। ये किसी के भी व्यक्तित्व को धूमिल करने वाले हैं, चाहे उसका बाहरी पर्सनैलिटी कितनी भी सुंदर हो, लेकिन ये आंतरिक जो पर्सनालिटी है ये अगर अच्छी नहीं होगी तो उसके चेहरे पर वो चमक नहीं होगी जिससे लोग उसकी ओर आकर्षित हों, जो लोग उसे सहयोग करें, जो लोग उसकी बात सुनें, उसके मन, उसके लिए सच्चे मन से सम्मान की भावना रखें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इसलिए इन विचारों से बचना बहुत आवश्यक है। अब हम चलते हैं थोड़े अच्छे विचारों की ओर।
जी।
बहुत सुंदर विचार जिसकी मनुष्य को बहुत आवश्यकता है वो है एलिवेटेड थॉट्स, महान विचार। अब ये ऐसे विचार हैं, एक बार हम एक कॉलेज में गए, प्रोग्राम हो रहा था, बड़े बच्चे बैठे थे। हमने पूछा कि सबको अपने मन में बहुत सुंदर अच्छे महान विचार करने चाहिए, एलिवेटेड थॉट्स क्रिएट करने चाहिए। क्या बच्चे बताएँगे कि एलिवेटेड थॉट्स क्या होते हैं? तो पहले तो सब चुप, फिर धीरे धीरे बोलना शुरू किया, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग। किसी ने बोला honesty is the best policy.
हम्म।
एक दो बात बोल के सभी चुप हो गए कि आगे अच्छे विचार क्या होते हैं भाई, ये तो हमने सोचा नहीं था, अच्छे विचार होने चाहिए।
हम्म। ना सोचा था ना सिखाया गया था।
<laughs> कोई सिखाता नहीं, अच्छे विचार ऊँचे विचार होने चाहिए, पर वो हैं क्या, वो आएँगे कहाँ से, ये जानकारी किसी ने न दी न किसी के पास है।
जी।
तो हमने फिर उन सबको एक सिंपल चीज़ सिखाई कि कैसे आप सवेरे उठ के पाँच सात सुंदर विचार अपने मन में किया करो।
हम्म। हम्म।
उठे, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, संकल्प करें हम भगवान के बच्चे हैं, वो प्यार का सागर है, आज हम भी सबको प्यार बांटेंगे।
जी।
हमारा परमपिता शिव है कल्याणकारी, आज हम भी सबके लिए कल्याण का काम करेंगे। वो दयालु है, आज हम भी सब पर दया करेंगे। यद्यपि सत्यता का मार्ग कठिन है, लेकिन हम सत्यता का मार्ग कभी नहीं छोड़ेंगे। यद्यपि ईमानदारी मनुष्य, ईमानदार मनुष्य आज ढूँढने से ही मिलते हैं, बल्कि लोग तो ये कहते हैं कि अधिक कष्ट तो आज ईमानदार लोगों को हो रहा है, बाकी सभी लोग तो मौज बना रहे हैं।
हम्म।
लेकिन ये विचार करना कि भले ही बाहरी मौज हो, लेकिन ईमानदार व्यक्ति आंतरिक रूप से बहुत सुखी होता है, इसलिए हम ऑनेस्टी को ही अपने जीवन की बेस्ट पॉलिसी बनाएँगे। ये विचार महान विचार हैं। हम दूसरों को सुख देंगे, हम किसी की बुराई नहीं करेंगे, हम किसी के को गिराने का कभी सोचेंगे भी नहीं, सबको हम कोऑपरेट करेंगे।
हम्म।
ये सुंदर विचार हैं।
जो विचार करते ही विचार करने वालों को आंतरिक सुख मिलने लगता है, उसकी चमक चेहरे पर आने लगती है, व्यक्तित्व में आकर्षण पैदा हो जाता है।
ये बात तो बहुत सुंदर है भ्राता जी कि ये हमें करना चाहिए अपने मानसिक व्यक्तित्व के विकास के लिए। लेकिन जैसे इन अन्य विचारों के बारे में आपने कहा, नेगेटिव थॉट्स की बात है या टॉक्सिक थॉट्स की बात है, तो चारों ओर का वातावरण इतना ज़्यादा पॉल्यूटेड है आज, लोगों का व्यवहार इतना ज़्यादा नेगेटिव है या सिचुएशंस हमारे इतने ज़्यादा क्रिटिकल होते जा रहे हैं, हम पे हावी होते जा रहे हैं, ऐसे में हमारे विचारों की जो गति है, प्रवाह है, वो स्वतः ही व्यर्थ की ओर, स्वतः ही नेगेटिव की ओर चला जाता है। तो ऐसे में अपने आप को कैसे उस ओर जाने से रोकें?
हाँ देखिए, बिल्कुल ठीक कहा आपने, चारों ओर गंदगी ही गंदगी है। हाँ, अगर एक विद्यार्थी, एक युवक अपने साथियों से मिलता है तो अच्छी बात करने वाले तो मुश्किल से ही उसे मिलेंगे, हँसी मजाक इधर उधर की बातें ही सब करेंगे।
हम्म।
अखबार ढूंढ लीजिए, सब वैसे ही समाचार होंगे। अच्छे समाचारों को तो अखबारों में स्थान ही नहीं मिलता, उसके लिए तो बहुत पैसे देने पड़ते हैं। आप टीवी के चैनल्स देख लीजिए, बहुत कम अच्छी बातें वहाँ आती हैं, बाकी सब बातें यही नाच गाना और पॉलिटिकल न्यूज और वहाँ आग लग गई, वहाँ सुसाइड हो गया, वहाँ आंदोलन हो गया। तो लोगों को कुछ सुंदर विचार देखने, सुनने, सीखने को मिल नहीं रहे।
जी।
इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे समाज में भी, हमारी एजुकेशन में भी सत साहित्य का महत्व अब आगे लाना पड़ेगा।
हम्म।
अच्छी पुस्तकें प्रचार प्रसार में लानी पड़ेंगी। देखिए, जब से इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया आया है तो लोगों को पढ़ने का शौक वैसे भी कम हो गया, टाइम भी नहीं लोग उधर दे पाते, इसलिए साहित्य है वो फिर थोड़ा पीछे जाने लगा है।
हम्म।
देखना केवल विजुअल जो चीज़ें हैं वही लोगों को अट्रैक्ट कर रही हैं, लेकिन सत साहित्य से ही सत विचार हमें प्राप्त होंगे, महान विचार हमें प्राप्त होंगे, उसकी ओर हमें बहुत ध्यान देना चाहिए। और मैं तो बल्कि ये कहूँगा कि हमारे जो पढ़ाने वाले शिक्षक हैं, लेक्चरर और प्रोफेसर्स हैं, उनके पास महान विचारों के भंडार होने ही चाहिए।
हम्म।
आजकल क्या हो गया, नहीं तो भाई कहीं नौकरी नहीं मिल रही, चलो टीचर बन जाओ, प्राइवेट पढ़ा लो। तो एक जो टीचिंग प्रोफेशन है इसको उतना ही महत्व दिया जाना चाहिए जितना आईएएस, आईपीएस और भी जो हमारी इकोनॉमिकल सर्विस हैं या फॉरेन सर्विसेज को हम महत्व देते हैं, उतना ही महत्व हमें एजुकेशन को भी देना चाहिए, टीचिंग लाइन को।
हम्म।
तो टीचर्स का सिलेक्शन भी उसी तरह से होना चाहिए और उसमें भी विशेष बात हो, उनके पास मॉरल वैल्यूज हों, वो चरित्र के धनी हों, उनके पास सुंदर विचारों का खजाना हो, ताकि उनका जीवन ही विद्यार्थियों के लिए आदर्श हो, वो उनको सच्चे अर्थों में, सच्चे दिल से, मन से अपना गुरु मान सके।
हम्म।
वहाँ से अगर महान विचार बच्चों के पास, युवकों के पास आएंगे तो ये जो बाहर की गंदगी है इस पर सुंदर विचार हावी हो जाएंगे।
हम्म, हम्म। हम्म।
सुंदर विचारों में शक्ति होती है, गंदे विचार निर्बल होते हैं, तो बहुत जल्दी ये माहौल बदल जाएगा।
तो एक तो मीडिया भी अपना कार्य करे कि कुछ अच्छी चीज़ें परोसे, सत साहित्यों का प्रचार प्रसार किया जाए, कुछ अच्छे महापुरुषों की जो जीवन कहानी है उन्हें दिखाया जाए।
हाँ, हाँ, हम्म, हाँ,
साथ ही आपने जैसे कहा कि शिक्षक भी एक आदर्श प्रस्तुत करें विद्यार्थियों के लिए। साथ ही भ्राता जी, ये जो विद्यार्थी वर्ग है, जो युवा वर्ग है, जो अब इस ओर बढ़ रहा है कि हम एक सकारात्मकता की ओर बढ़ें, वो भी अपने पास ज़रूर इस विचार को रखे। जैसे आपने एक बात कही कि प्रातःकाल उठ करके कुछ अच्छे विचार अपने अंदर लाए, डाले, और साथ ही ये भी तो रख सकता है भ्राता जी कि कैसी भी नेगेटिविटी आ जाए, मैं अपने आप को पॉजिटिव ही रखूंगा। ये भी एक प्रैक्टिस हो सकती है उसके लिए।
बिल्कुल, युवकों में जागृति आ रही है।
जी।
हमें ऐसे अच्छे अच्छे युवक भी मिलते हैं, ग्रुप बिल्कुल अच्छा उनका ग्रुप जो बहुत अच्छा काम करना चाहते हैं, जिनके मन में भविष्य का विजन बहुत सुंदर है, जो संसार की इस गंदी लहर में बिल्कुल बहना नहीं चाहते, ऐसे युवकों की भी कोई कमी नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
बात तो केवल ये होती है कि जैसे कहावत है ना, एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है।
हम्म।
तो एक गंदगी प्रचार में इतनी आती है कि सुनने वाले, देखने वालों को लगता है शायद सारे युवक ही हिंसक हैं, शायद सारे युवक ही खराब हैं, सारे युवक ही व्यसनी हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
बहुत अच्छे युवक, महान लक्ष्य को लेकर चलने वाले युवक हमें मिलते हैं। सचमुच तो सच कहूँ तो मुझे उनको देखकर गर्व होता है कि ऐसा एक युवक भी अनेक युवकों के जीवन का निर्माण करेगा। तो ऐसे श्रेष्ठ चरित्र वाले, महान विचारों से सजे हुए युवक थोड़े भी हमारे देश में हैं, तो वो वास्तव में इस गंदगी को बदलने में समर्थ हैं।
हम्म, हम्म।
तो अपने लिए थोड़ा सा समय सब युवकों को देना चाहिए, अपने लिए थोड़ा साहित्य का अध्ययन, जैसे अपनी स्टडी में वो बहुत समय देते हैं सिलेबस में, वैसे ही रोज आधा घंटा भी कुछ सत साहित्य के अध्ययन में वो समय देंगे तो उनके विचारों में महानता आएगी और सच्ची बात तो ये उनकी कंसंट्रेशन बढ़ेगी।
हम्म, हम्म, हम्म।
और विद्यार्थियों के जीवन में जो निराशा आती रहती है युवकों के जीवन में, कई चीज़ें जो उन्हें इरिटेट करती रहती हैं, उससे वो बच सकेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल, तो मानसिक दृढ़ता भी एक बहुत सुंदर पहलू है भ्राता जी मानसिक व्यक्तित्व का। और कई बार ये देखा जाता है कि सिचुएशन और बातें आती हैं तो हम मानसिक रूप से ही टूट जाते हैं। तो जैसे आपने कहा कि एक मानसिक अपने व्यक्तित्व को बढ़ाने के लिए, ऊंचाई की ओर ले जाने के लिए, एक तो सुबह आपने कहा सुंदर विचार, कुछ सत साहित्यों का अध्ययन, ऐसे ही अन्य कुछ और बातें उनके जीवन में वो शामिल यदि करें तो निश्चित रूप से ये विकसित होंगे। मैं ऐसी कुछ बातें अवश्य जानना चाहूँगा कि और क्या वो शामिल करें ताकि उनका मानसिक जो व्यक्तित्व है, मानसिक जो उनका एक चरित्र है कह लें, दृढ़ता है, उसमें विकास हो।
बिल्कुल ये जो आपने बात कही वो बिल्कुल ऐसे ही है कि उनके विचारों में, संकल्पों में दृढ़ता होनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
जो अच्छा कार्य वो करना चाहते हैं उसे संपूर्ण विश्वास और दृढ़ता के साथ प्रारंभ करें।
जी।
और जब किसी भी कार्य को मनुष्य प्रारंभ करता है उसमें उतार चढ़ाव आते हैं, निराशा आशाओं का दौर चलता है, कभी उसको लगता है सफलता मिल जाएगी, कभी लगता है सफलता नहीं मिलेगी, लेकिन वो अपनी दृढ़ता को कभी ना छोड़े।
हम्म।
तो ये जो दृढ़ता है ये भी मनुष्य के श्रेष्ठ व्यक्तित्व को चमकाने वाला एक गुण है और इसको कभी भी हिलने नहीं देना चाहिए, इसकी बहुत आवश्यकता है।
हम्म, हम्म। जी, दृढ़ता के साथ साथ भ्राता जी अन्य कुछ ऐसी बातें हैं जो हम मानसिक व्यक्तित्व के अंतर्गत शामिल कर सकते हैं?
मनुष्य को आशावादी बहुत होना चाहिए।
हम्म।
जैसे युवकों में बहुत चीज़ें आ रही हैं, मेरे से जो कांटेक्ट होता है तो शायद मुझसे कांटेक्ट वो बहुत करते हैं जो निराश हैं कहीं ना कहीं, लेकिन आशावादी युवक भी तो बहुत होंगे ना।
जी। हम्म, हम्म।
आ, कई युवकों की बातें सुनकर हमें बहुत आनंद आता है जब हम उनसे पूछते हैं are you satisfied with your life, with your progress, वो कहते हैं बहुत अच्छी तरह हम सेटिस्फाई हैं, हमें बहुत आनंद है।
हम्म।
तो ऐसे युवक भी हैं, लेकिन हमें सदैव आशावादी होना चाहिए। एक सुंदर अप्रोच, एक सुंदर विजन और बिल्कुल सहज भाव से कि हम इसे प्राप्त करेंगे ही। आज कुछ व्यवधान आ भी गया, ये हट जाएगा और हम इस लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे। तो आशावादीता टोटल मनुष्य के व्यक्तित्व के लिए एक बहुत ही सुंदर पहलू है।
जी, तो भ्राता जी एक जो संकल्पों की बात आप कर रहे हैं और हमने चर्चा की कि संकल्पों की ओर ध्यान देना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, तो विशेष करके जब हम मानसिक व्यक्तित्व की बात करते हैं तो इन चीज़ों के साथ-साथ अन्य कुछ गुणों का भी समावेश जरूर उसके अंतर होना चाहिए।
देखिए, सहनशीलता, सरलता, मधुरता, जिसकी हम एक चर्चा कराए हैं, भाई ये मुस्कान भी, मनुष्य के चित्त में बहुत पेशेंस भी होना चाहिए, उसके पास सत्यता भी होना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
ऐसा नहीं वो बाहर एक बात करे अंदर दूसरी बात करे, तो भी उसके लिए लोगों में आकर्षण समाप्त हो जाएगा।
हम्म। जी।
तो उसमें निर्भयता भी बहुत होनी चाहिए। जो विभिन्न परिस्थितियां उसके जीवन में आती हैं या आएंगी, उनको बिल्कुल बोल्डली फेस करने का मनोबल भी उनके पास होना चाहिए, ताकि परिस्थितियां उन्हें डेड न करें बल्कि वो परिस्थितियों को नष्ट करने वाले बन जाएं।
हम्म। हम्म।
ऐसे बहुत सारे जो सद्गुण हैं उन्हें अनुशासन प्रिय भी होना चाहिए, उन्हें पंचुअल भी होना चाहिए, उन्हें दूसरों के लिए सौहार्द की भावना, शुभ भावनाएं, कल्याण की भावनाएं भी अपने मन में रखनी चाहिए।
जी। हम्म,
ये किसी भी मनुष्य का मानसिक व्यक्तित्व ही कहलाता है।
हम्म। जी।
तो ऐसा मन अगर किसी का होता है तो उसके चेहरे पर निश्चित रूप से बहुत अच्छा आकर्षण होता है, बहुत श्रेष्ठ झलक होती है।
तो इन सद्गुणों को भी अपने जीवन में धारण करके रखें ताकि वो मानसिक रूप से सबल हों। भ्राता जी, कई बार ये देखा जाता है कि लोग चाहते तो हैं कि मानसिक रूप से बहुत सुदृढ़ हों, लेकिन बचपन से ही उनके अंदर निराशा के भाव रहते हैं या फिर वो किसी भी चीज़ में अपने आप को फोकस नहीं कर पाते हैं या किसी भी कार्य को पूरा नहीं कर पाते हैं या मानसिक रूप से बहुत अपने आप को हीन या कमज़ोर महसूस करते हैं। कुछ लोगों के साथ यदि बचपन से ही ऐसा चला आ रहा है, बार-बार उनको हर कार्य में असफलता ही मिल रही है, तो निश्चित रूप से मना-, मनोबल तो उनका डांवाडोल हो ही जाता है। ऐसे लोग कैसे अपने मानसिक व्यक्तित्व को दृढ़ करें?
बिल्कुल, मैं यही सोच रहा था कि कुछ लोगों का व्यक्तित्व बचपन से ही कुछ दूसरे ढंग का होता है।
जी।
वो पैदा ही जैसे उसको लेकर हुए हैं या पूर्व जन्मों से कुछ ऐसे संस्कार लाए हैं।
हम्म।
अब लोग सोचते हैं कि ये तो ऐसे ही रहेंगे, परंतु ये सोचना गलत है।
जी।
हर चीज़ परिवर्तनशील है। पहले तो ये मेंटलिटी ही अपनी बदल देनी चाहिए कि बदलेगा नहीं, जिसके जो संस्कार हैं वो वैसे ही रहेंगे।
हम्म।
एक व्यक्ति क्रोध कर रहा था तो वो देखा अस्सी साल तक क्रोध ही कर रहा है, तो मनोवैज्ञानिक एक सिद्धांत दे देते हैं कि संस्कार बदलेंगे नहीं, परंतु नहीं, जब शांति क्रोध में बदल सकती है तो क्रोध भी तो शांति में बदल सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
हर चीज़ निरंतर बदल रही है।
हम्म।
इस परिवर्तन को जानते हुए हम पहले से ही अपना मन बना लें, चाहे किसी का जन्म किन्हीं भी संस्कारों के साथ हुआ है, बचपन से कोई कुछ बुराइयां, कुछ निराशावादी था, कुछ एकाग्रता की कमी, कुछ बौद्धिक विकास की कमी साथ लेकर आए हैं, लेकिन उन सब में विकास किया जा सकता है, उन सब को बदला जा सकता है। तो एक बिल्कुल खोया हुआ व्यक्तित्व को भी चमकाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ करने की आवश्यकता होगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद भ्राता जी, आपने बहुत सुंदर मानसिक व्यक्तित्व पर जो प्रकाश डाला, निश्चित रूप से हमारे सभी दर्शक, हमारे सभी युवा इससे लाभान्वित होंगे। मित्रों, आप लोगों ने देखा कि व्यक्तित्व विकास जो एक महत्वपूर्ण पहलू है युवाओं के लिए, उसमें मानसिक व्यक्तित्व का विकास बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। हमारे सोच हमारे जीवन का निर्माण करते हैं। यदि हम लगातार व्यर्थ सोच रहे हैं, निगेटिव सोच रहे हैं, अनावश्यक विचार कर रहे हैं, तो जैसे हम अपनी ऊर्जा का ह्रास कर रहे हैं, उसे नष्ट कर रहे हैं। उसी के स्थान पे यदि हम पॉजिटिव सोचते हैं, यदि एलिवेटेड थॉट्स हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, तो हमारा जीवन भी श्रेष्ठ और महान बनता चलता है। और ये बिल्कुल ना सोचें कि हमारे मन में शक्ति नहीं है, मन में बहुत सारी शक्तियां हैं, बस उसे एक आवश्यक दिशा देने की आवश्यकता है। तो आपका मानसिक व्यक्तित्व निखर कर सामने आएगा और आप जहां भी जाएंगे अपने मनोबल के आधार से विजय प्राप्त करेंगे, सफलता प्राप्त करेंगे। तो आप सफलता की ओर आगे बढ़ें, आपका मानसिक व्यक्तित्व दिनों दिन निखरता चले। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।